दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बिहार समाचार में। दोस्तों, चलिए बिहार के तमाम पंद्रह बड़ी खबरों के बारे में इस वीडियो में जानते हैं। तो फटाफट से आप सभी कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं कि आप बिहार के किस जिले में रहते हैं। साथ ही अपनी तरफ से आप इस वीडियो को एक प्यारा लाइक जरूर कर दें। साथ ही आपके मन में अगर कोई भी सवाल हो तो आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर पूछें। आज की सबसे पहली खबर, बिहार में कोरोना कहर के बीच नीतीश सरकार जल्द निकालेगी bumper vacancy, health minister Mangal Pandey ने दिया ये बयान। जी हाँ, स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने कहा कि मुख्यमंत्री के निर्देश पर मानव बल बढ़ाने की दिशा में स्वास्थ्य विभाग ने तेजी से कार्रवाई की है।
बयान।
विभाग द्वारा राज्य के सरकारी चिकित्सा महाविद्यालय से पीजी व डिप्लोमा पास डॉक्टरों से बंद पत्र के अधीन तीन वर्षीय अनिवार्य सेवा के कुल उन्नीस सौ पंचानवे फ्लोटिंग पदों के सृजन की स्वीकृति दी है। इन डॉक्टरों को जल्द ही नियोजित किया जाएगा। सरकार ऐसे डॉक्टरों को प्रति माह बिरासी हजार मानदेय देगी। अगली बड़ी खबर, अब 30 जून के बाद जारी होगा सीबीएसई बोर्ड दसवीं का परिणाम। जी हां, केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड द्वारा दसवीं का परिणाम अब 30 जून के बाद जारी किया जाएगा।
नाम।
सीबीएसई के परीक्षा नियंत्रक संयम भारद्वाज द्वारा मंगलवार को एक आधिकारिक परिपत्र जारी किया है। उन्होंने बताया कि विभिन्न राज्यों में कोविड नाइन्टीन महामारी, लॉकडाउन, स्कूलों के शिक्षक और अन्य कर्मचारियों की सुरक्षा को देखते हुए दसवीं के छात्रों को अंकों को सीबीएसई की वेबसाइट पर अपलोड करने की अंतिम तारीखें बढ़ा दी गई है। बोर्ड के मुताबिक अब स्कूल आंतरिक मूल्यांकन के 20 अंक और मूल्यांकन कमेटी द्वारा 80 में से तय किए जाने वाले अंक को 30 जून तक सीबीएसई की वेबसाइट पर अपलोड कर सकेंगे। ऐसे में बोर्ड 20 जून को परिणाम नहीं जारी करेगा। साथ ही उन्होंने कहा कि परिणाम अब 30 जून के बाद जारी होगा, लेकिन अभी इसको जारी करने की तिथि तय नहीं की गई है। अगली बड़ी खबर, अब पूरे देश में लागू होगा बिहार का कोविड ऐप, पीएम नरेंद्र मोदी ने भी सराहा। जी हां, बिहार में कोरोना वायरस संक्रमण की जानकारी लेने, मरीजों को ध्यान रखने तथा उन्हें आवश्यक सुविधाएं देने में होम आइसोलेशन कोविड ऐप की बड़ी भूमिका रही है। बीते दिन प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने देश भर के नौ राज्यों को छियालीस जिलाधिकारियों के साथ अपने वर्चुअल संवाद में कोरोना वायरस संक्रमण की चुनौतियों और इससे निपटने के उपाय की जानकारी ली। इस दौरान पटना के जिलाधिकारी चंद्रशेखर सिंह ने उन्हें इस आइसोलेशन ट्रैकिंग ऐप की जानकारी दी। प्रधानमंत्री ने इसकी तारीफ की। अब इसे राष्ट्रीय स्तर पर लागू करने का फैसला किया गया है। अगली बड़ी खबर, स्मार्ट सिटी की रैंकिंग में झारखंड पहले पायदान पर, बिहार को सत्ताईसवां स्थान, पटना अड़सठवां तो रांची का नंबर बारह। जी हाँ, बिहार से अलग होकर नया राज्य झारखंड 15 नवंबर 2000 को बना, लेकिन स्मार्ट शहरों की रैंकिंग में रांची बारहवें स्थान पर पहुंच गई और पटना अड़सठवें स्थान पर है। यही नहीं, राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की सूची में झारखंड पहले पायदान पर और बिहार सत्ताईसवें स्थान पर।
पर है।
झारखंड ने बिहार को काफी पीछे छोड़ दिया है। भारत के 28 राज्यों और केंद्र शासित प्रदेश के विभिन्न 100 शहरों में स्मार्ट सिटी मिशन योजनाएं चलाई जा रही है। 100 शहरों में चल रही मिशन की योजनाओं की प्रगति के मामले में यह रैंकिंग है।
इस राज्य और केंद्र शासित प्रदेशों की सूची में दिल्ली ग्यारहवें स्थान आई है और शहरों की सूची में न्यू दिल्ली म्युनिसिपल कॉरपोरेशन इकचालीसवें स्थान पर है। अगली बड़ी खबर, होम आइसोलेशन में रहने वाले खाएंगे सरकारी भोजन, सीएम नीतीश कुमार बोले हर प्रखंड में खुलेगी सामुदायिक रसोई। हाँ, मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने निर्देश दिया है कि हर प्रखंड में सामुदायिक रसोई खोली जाए ताकि अधिक से अधिक जरूरतमंद इसका लाभ उठा सके।
जी।
साथ ही उन्होंने सामुदायिक रसोई के जरिए होम आइसोलेशन में रहने वाले कोरोना मरीजों और उनके परिजन को भी भोजन उपलब्ध कराने का निर्देश दिया है। सामुदायिक रसोई में आने वाले बच्चे बच्चियों के लिए दूध की भी व्यवस्था करने को कहा है। अस्पतालों में भर्ती मरीज के परिजनों को पहले ही सामुदायिक रसोई के माध्यम से भोजन उपलब्ध कराया जा रहा है। बड़ी खबर, बिहार में अब खुद तैयार कर सकेंगे बिजली बिल, मिस कॉल करने पर मिलेगा पूरा ब्यौरा, मिलेगी छूट। ऑनलाइन बिल भुगतान की सुविधा तो बिजली विभाग उपभोक्ताओं को पहले से ही दे रही है और अब उन्हें खुद से बिल जनरेट करने की व्यवस्था करा दी है। लॉकडाउन के कारण बिजली का बिल घर नहीं पहुंच रहा है तो इस नई सुविधा व्यवस्था से परेशानी दूर हो जाएगी। वहीं सेल्फ बिलिंग की सुविधा प्रदान करने से उपभोक्ताओं की रीडिंग से जुड़ी शिकायतें भी समाप्त हो सकेगी। दरअसल लॉकडाउन के दौरान मीटर रीडर का घर घर जाना संभव नहीं है, इस कारण उपभोक्ताओं को बिजली बिल जनरेट करने का विकल्प उपलब्ध कराया गया। बिजली उपभोक्ता सुविधा ऐप के माध्यम से अपना बिल जनरेट कर सकेंगे। ऑनलाइन भुगतान भी इस ऐप के जरिए घर बैठे कर पाएंगे। अंतिम बिल जारी होने के 35 दिन पूरा होने पर बिजली बिल बनाने का प्रावधान है। आपको बता दें कि बिजली विभाग मिस कॉल करने पर बिल उपलब्ध कराने की भी, भी सुविधा दे रहा है। बिजली बिल मोबाइल पर मिलेगा, इसके लिए केवल seven triple six double zero double eight double three number पर मिस कॉल करना होगा। यह सुविधा केवल रजिस्टर्ड नंबर पर उपलब्ध है। अगली बड़ी खबर, राज्य में दूर होगी वैक्सीन की किल्लत। 1 से 15 जून तक राज्यों को कोरोना टीके की मिलेगी पाँच करोड़ छियासी लाख खुराक।
जी हाँ।
केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने बुधवार को कहा कि केंद्र की ओर से पहले से उपलब्ध कराए गए एक अनुमान के मुताबिक राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को 1 जून से 15 जून कोविड टीके की पाँच करोड़ छियासी लाख खुराक निःशुल्क मुहैया कराई जाएगी।
तक।
मंत्रालय ने कहा कि इसके अतिरिक्त टीका बनाने वाली कंपनियों से प्राप्त अनुमान के अनुसार राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों के लिए टीके की सीधी खरीद के वास्ते जून के अंत तक कुल चार करोड़ सतासी लाख खुराक उपलब्ध होगी। अगली बड़ी खबर, बिहार में घट रहे कोरोना के मामले, मिले छह हजार उनसठ नए संक्रमित मरीज, संक्रमण दर में आई गिरावट। जी हां, बिहार में पिछले 24 घंटे में छह हजार उनसठ नए कोरोना संक्रमित मरीज की पहचान की गई है। बुधवार को मिली सूचना के अनुसार पिछले 24 घंटे में एक लाख चालीस हजार एक सौ दो सैंपल की कोरोना जांच की गई। राज्य में कोरोना संक्रमण की दर चार दशमलव बत्तीस फीसदी हो गई है, जबकि एक दिन पूर्व राज्य में संक्रमण दर चार दशमलव पैंसठ फ़ीसदी था। वहीं पटना में सर्वाधिक बारह नए कोरोना संक्रमित की पहचान की गई है। इसके अलावा स्वास्थ्य विभाग से मिली जानकारी के अनुसार राज्य के 22 जिलों में 100 से अधिक नए कोरोना संक्रमित मरीज़ की पहचान की गई है। अररिया में एक औरंगाबाद में 207, बेगूसराय में 335, भागलपुर में दो सौ इकसठ, पूर्वी चंपारण में 142, गया में दो सौ उनसठ, गोपालगंज में एक सौ चौरानवे, कटिहार में 106, किशनगंज में एक सौ चौंतीस, मधेपुरा में 132, मधुबनी में दो सौ सैंतालीस, मुंगेर में 117, मुजफ्फरपुर में 178, नालंदा में 212, पूर्णिया में एक सहरसा में 120, समस्तीपुर में 175, सारण में 177, सीतामढ़ी में 107, सुपौल में दो सौ अठहत्तर, वैशाली में 119 और पश्चिमी चंपारण में 128 नए कोरोना संक्रमित मरीज़ की पहचान की गई है। अगली बड़ी खबर, कोरोना से रिकवरी के तीन महीने बाद लगेगी वैक्सीन, केंद्र ने मानी सिफारिश। जी हाँ, कोरोना संक्रमित लोगों को अब रिकवरी के तीन महीने बाद टीका लगाया जाएगा, जबकि अब तक छह महीने बाद वैक्सीन लगवाने की सिफारिश की जाती थी। केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कोविड 19 टीकाकरण अभियान को लेकर बनाए गए नेशनल एक्सपर्ट ग्रुप की सिफारिश को मंजूरी दे दी है। नए नियम के मुताबिक अगर कोई कोरोना टीके की पहली खुराक लेने के बाद संक्रमित हो जाता है तो वो रिकवर होने के तीन महीने बाद दूसरी खुराक ले सकता है। इसके अलावा एक्सपर्ट समूह ने स्तनपान करने वाली महिलाओं के लिए भी कोविड 19 टीकाकरण कराए जाने की सिफारिश की है। साथ ही टीकाकरण से पहले वैक्सीन लेने वालों की रैपिड एंटीजन टेस्ट किए जाने को भी मना किया गया है। बड़ी खबर, तेजस्वी ने अपने सरकारी आवास को बनाया कोविड सेंटर, बेड ऑक्सीजन दवाओं के साथ खाने पीने के भी कराया इंतज़ाम। जी हां, नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव ने अपने पोलो रोड स्थित सरकारी आवास में राजद कोविड केयर सेंटर स्थापित कराया है। अपने निजी कोष से तैयार कराए गए इस सेंटर में बेड, ऑक्सीजन दवाओं के साथ ही खाने पीने का भी समुचित इंतज़ाम किया गया है। तेजस्वी यादव ने राज्य सरकार से इस कोविड केयर सेंटर को टेक ओवर कर संचालित कराए जाने का अनुरोध किया है। तेजस्वी यादव ने कहा कि सरकार भले ही हमारे लिखे पत्रों का जवाब नहीं दे रही है, लेकिन एक जिम्मेदार विपक्ष होने के नाते हम हर संभव मदद करना चाहते हैं। कहा कि अपने सरकारी आवास में हमने बेड, ऑक्सीजन, दवा सहित तमाम जरूरी इंतजाम किए हैं। सरकारी आवास होने के नाते हम इस सेंटर का संचालन नहीं कर सकते हैं। ऐसे में सरकार से आग्रह है कि इसे संचालित कराएं। अगली बड़ी खबर, बिहार में मुखिया के लिए बुरी खबर, चेक या ड्राफ्ट से लेन देन करने वालों की जैसे सरकार ने केस करने का दिया निर्देश। जी हाँ, बिहार में कोरोना के कारण पंचायत चुनाव संकट में है। कोरोना से लड़ाई के बीच लगभग ढाई लाख पंचायत प्रतिनिधियों का टेंशन बढ़ा हुआ है। अगले महीने 15 जून को मुखिया और सरपंच का कार्यकाल खत्म हो जाएगा, लेकिन उससे पहले पंचायत प्रतिनिधियों को एक बड़ा झटका लगा है। दरअसल चेक या ड्राफ्ट से लेन देन करने वाले पंचायत प्रतिनिधियों की कुर्सी खतरे में है। ऐसा करने वाले प्रतिनिधि जेल भी जा सकते हैं। बिहार सरकार में पंचायती राज विभाग के मंत्री सम्राट चौधरी ने एक बड़ा आदेश जारी किया है। मंत्री की ओर से जारी आदेश के मुताबिक 1 अप्रैल 2021 के बाद चेक या ड्राफ्ट से लेन देन करने वाले त्रिस्तरीय पंचायत प्रतिनिधि नपेंगे। बड़ी खबर, कोरोना के बाद बिहार में जारी है ब्लैक फंगस का कहर। आज मिले चौंतीस नए मरीज, अब तक सात का हुआ है ऑपरेशन। जी हाँ, ब्लैक फंगस म्यूकर माइकोसिस के कुल चौंतीस नए मरीज पिछले 24 घंटे में पटना के बड़े सरकारी अस्पतालों में जांच कराने पहुंचे। इनमें से 24 लक्षण वाले मरीज एम्स के ओपीडी में, जबकि 9 आईजीएमएस में और एक पीएमसीएच में पहुंचे। एम्स में पहुंचे 24 में से सात को इलाज के लिए भर्ती कर लिया गया। अन्य को दवा देकर जांच कराने की सलाह दी गई। वहीं आईजीएमएस में आए सभी नौ लोगों को ब्लैक फंगस यूनिट में भर्ती किया गया। अब तक सात लोगों का ऑपरेशन किया जा चुका है। तीन और लोगों के ऑपरेशन की तैयारी की जा चुकी है। अगली बड़ी खबर, बिहार में इस दिन पहुंचेगा मानसून, मौसम विभाग ने दी जानकारी, झमाझम होगी बारिश।
जी
मौसम विभाग से मिली जानकारी के अनुसार भारत में मानसून की शुरुआत केरल से होगी। 31 मई या 1 जून से मानसून के शुरू होने का पूर्वानुमान है। वहीं मौसम वैज्ञानिक ने बताया कि बिहार में मानसून कब तक आएगा, इसका सटीक पूर्वानुमान 31 मई या फिर 1 जून को लगाया जा सकेगा। साथ ही उन्होंने बताया कि प्री मानसून में अब तक लगभग 21 प्रतिशत अधिक बारिश दर्ज की गई है। साथ ही उन्होंने बताया कि पिछले साल मानसून ने बिहार में 13 जून को एंट्री की थी। मानसून के बिहार में एंट्री होने के बाद पूरे बिहार में प्रबल होने में तीन से चार दिन लगते हैं। अगली बड़ी खबर, मुजफ्फरपुर के एक गांव में 26 दिनों में सैंतीस लोगों की मौत, दहशत में ग्रामीण।
जी
यहाँ बिहार में कोरोना वायरस की दूसरी लहर कहर बरपा रही है। शहरों के बाद गांव में भी इसका असर दिख रहा है। राज्य के पंचायतों में चल रहे उप स्वास्थ्य केंद्र की हालत खराब है। कोरोना संक्रमण की वजह से मुजफ्फरपुर जिले के सकरा प्रखंड के सरमस्तपुर पंचायत में पिछले 26 दिनों में सैंतीस लोगों की मौत हो चुकी है। कोरोना की वजह से हुई मौत को लेकर ग्रामीण दहशत के माहौल में है। लोग अपने घरों से बाहर नहीं निकल रहे हैं। यहाँ के लोगों का कहना है कि बहुत से लोगों में कोरोना के लक्षण दिखाई दिए थे, लेकिन उनका टेस्ट नहीं किया गया। और अंत की बड़ी खबर, व्हाट्सएप प्राइवेसी पॉलिसी पर केंद्र सरकार सख्त, कहा वापस लो पॉलिसी वरना उठाएंगे सख्त कदम, दिया सात दिन का समय।
जी
भारत सरकार के इलेक्ट्रॉनिक और इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी मंत्रालय ने एक बार फिर से व्हाट्सएप को अपनी नई प्राइवेसी पॉलिसी को वापस लेने का निर्देश दिया है। समाचार एजेंसी एएनआई ने सरकार के सूत्रों के हवाले से यह जानकारी दी है। व्हाट्सएप ने पहले दावा किया था कि उसने अपनी प्राइवेसी पॉलिसी को 15 मई तक के लिए टाल दिया था। अब फिर से व्हाट्सएप यूजर्स को फिर से प्राइवेसी पॉलिसी पर सहमति देने के लिए नोटिफिकेशन आ रहे हैं। केंद्र सरकार ने व्हाट्सएप को भेजे गए नोटिस में कहा है कि उक्त तारीख तक प्राइवेसी पॉलिसी अपडेट को रोकने का यह अर्थ नहीं है कि वह सूचना का प्राइवेसी डेटा की सुरक्षा और यूजर्स की पसंद और नापसंद का सम्मान न करें। साथ ही आईटी मंत्रालय ने व्हाट्सएप को सात दिन के अंदर नोटिस का जवाब देने को कहा है, नहीं तो कानून के मुताबिक उसके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। आज के लिए आपका सवाल बताएं कि बिहार में वर्तमान कोरोना की स्थिति को देखते हुए 25 मई के बाद लॉकडाउन को बढ़ाया जाना चाहिए या नहीं, इसका जवाब आप हमें नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं।